दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों छठवीं कक्षा से लेकर बारहवीं तक के एनसीईआरटी पुस्तकों पर आधारित पर्यावरण के एनसीईआरटी सार के अंतर्गत इस अध्याय में आप पढ़ेंगे जीव तथा पर्यावरण का भाग तीन, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें हमने एनसीईआरटी के छठवीं कक्षा से लेकर बारहवीं तक के पर्यावरण से संबंधित जीव और पर्यावरण टॉपिक से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है उसको कवर किया है। सबसे पहले आज के अध्याय में हम समष्टि पारस्परिक क्रियाओं से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक को देखेंगे। दोस्तों हम पृथ्वी पर किसी ऐसे प्राकृतिक आवास के बारे में सोच सकते हैं जहां केवल एक ही जाति का वास हो, ऐसा कोई आवास है ही नहीं और इसलिए ऐसी परिस्थिति अकल्पित है, क्योंकि पृथ्वी पर कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं जहां पर केवल एक ही जाति का वास हो। विभिन्न जातियों का वास होता है पृथ्वी के हर क्षेत्र पर। किसी भी जाति के लिए न्यूनतम आवश्यकता और एक जाति की है जिसको वह भोजन के रूप में ले सके। तो आप जानते हैं कि कोई भी जाति अकेले नहीं रह सकती, क्योंकि किसी भी जात के लिए न्यूनतम आवश्यकता एक और जाति की है जिसको वह भोजन के रूप में ले सके। जैसे जो जीव शाकाहारी हैं उनको जो है वनस्पतियाँ, पेड़ पौधों की पत्तियाँ चाहिए, जो मांसाहारी हैं उनको कोई और जीव चाहिए। पादप जाति भी जो अपना आहार स्वयं बनाती है अकेली जीवित नहीं रह सकती। इसे मृदा के कार्बनिक पदार्थ को तोड़ने और अकार्बनिक पोषकों को इसके अवशोषण के लिए लौटने के लिए मृदा के सूक्ष्म जीवों की जरूरत पड़ती है। इसके अलावा बिना प्राणी एजेंट के पादप परागण की व्यवस्था नहीं कर सकता जिससे कि उसका वृद्धि, विकास और उत्पादन हो सके। तो ये स्पष्ट है कि प्रकृति में प्राणी, पादप और सूक्ष्म जीव न तो पृथक रह सकते हैं और न ही रहते हैं, बल्कि जैव समुदाय बनाने के लिए विभिन्न तरीकों से परस्पर क्रिया करते हैं। दोस्तों न्यूनतम समुदायों में भी अनेक परस्पर क्रियाशील अनुबंधताएं होती हैं, हालांकि सभी बंधताएं आसानी से दिखाई नहीं देती हैं। देखिए, अंतराजाति यानी एक जाति के बीच में अंतराजाति पारस्परिक क्रियाएं दो भिन्न जातियों की समष्टियों की पारस्परिक क्रिया से उत्पन्न होती हैं। दोस्तों वे क्रियाएं एक जाति या दोनों जातियों के लिए हितकारी, हानिकारक या उदासीन, न तो हानिकारक या न लाभदायक हो सकती हैं। लाभदायक पारस्परिक क्रियाओं के लिए प्लस चिन्ह और हानिकारक के लिए माइनस चिन्ह और उदासीन के लिए जीरो चिन्ह दर्शाया जाता है। जैसे लाभ लाभदायक पारस्परिक क्रियाओं के लिए प्लस चिन्ह यानी पॉजिटिव चिन्ह, हानिकारक के लिए माइनस यानी नेगेटिव चिन्ह और उदासीन के लिए जीरो चिन्ह दर्शाया जाता है। और एक दूसरे से पारस्परिक क्रिया में सहोपकारिता में दोनों जातियों को लाभ होता है और स्पर्धा में दोनों को हानि होती है।
तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक दूसरे जाति से पारस्परिक क्रिया में जो सहोपकारिता होती है उसमें दोनों जातियों को लाभ होता है और जो स्पर्धा प्रक्रिया होती है, स्पर्धा की क्रिया होती है, दोनों को हानि होती है। परजीविता और परभक्षण दो और प्रक्रियाएं हैं सहोपकारिता के अलावा, परजीविता और परभक्षण। इसमें दोनों में से केवल एक जाति को लाभ होता है, जैसे परजीवी और परभक्षी को, और पारस्परिक क्रिया दूसरी जाति क्रमशः परपोषी और शिकार के लिए हानिकारक होती है। आइए साड़ी समष्टियों की पारस्परिक क्रिया जान लेते हैं। तो मान लीजिए एक जाति अ और एक जाति ब है और पारस्परिक क्रिया का नाम, तो सहोपकारिता में दोनों को लाभ होता है, यानी दोनों प्लस प्लस। स्पर्धा में दोनों को हानि होती है, दोनों जातियों को। परभक्षण में एक को लाभ और दूसरे को हानि होता है। परजीविता में एक को लाभ और दूसरे को हानि होता है। सहभोजिता में एक को लाभ और दूसरे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और अंतरजाति परजीविता में एक को हानि और दूसरे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों, ऐसी पारस्परिक क्रिया जिसमें एक जाति को लाभ होता है, दूसरी को न लाभ होता है न हानि, उसको सहभोजिता कहते हैं। दूसरी ओर अंतरजाति परजीविता में एक जाति को हानि होती है जबकि दूसरी जाति अप्रभावित रहती है। परभक्षण के बारे में जानते हैं कि जब कोई जीव दूसरे को भोजन के रूप में प्रयोग करता है तो परभक्षण, परजीविता और सहभोजिता इन तीनों की साझा विशेषता है और पारस्परिक क्रिया करने वाली जातियां निकटता से साथ-साथ रहती हैं। परभक्षण, तो जब हम परभक्षी और शिकार के बारे में सोचते हैं तो शायद बाघ और हिरण का उदाहरण सहज ही हमारे दिमाग में आता है, लेकिन बीज को खाने वाली गौरैया भी परभक्षी से कम नहीं है। हालांकि पौधों को खाने वाले प्राणियों को शाकाहारी के रूप में अलग श्रेणी में रखा जाता है, लेकिन सामान्य पारिस्थितिक संदर्भ में वे भी परभक्षी से ज़्यादा भिन्न नहीं होते हैं। दोस्तों, पोषी स्तरों तक ऊर्जा स्थानांतरण, पोषी स्तरों तक ऊर्जा स्थानांतरण के लिए संलान यानी कंड्यूट के रूप में कार्य करने के अलावा परभक्षी एक दूसरी महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाते हैं। क्या? तो वे शिकार समष्टि को नियंत्रण में रखते हैं। दोस्तों, आप जान लीजिए, परभक्षी जो हैं शिकार समष्टि को नियंत्रण में रखते हैं। अगर परभक्षी नहीं होते तो शिकार जातियों का समष्टि घनत्व तो बहुत ज़्यादा आज हो जाता और पारितंत्र में अस्थिरता यानी असंतुलन हो जाता। जब किसी भौगोलिक क्षेत्र में कुछ विदेशज जातियां लाई जाती हैं तो वे आक्रामक हो जाती हैं और तेजी से फैलने लगती हैं, क्योंकि आक्रांत भूमि में उसके प्राकृतिक परभक्षी नहीं होते हैं। तो याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण तथ्य भी है कि जब किसी भौगोलिक क्षेत्र में कुछ विदेशज जातियां लाई जाती हैं तो वे आक्रामक हो जाती हैं और तेज़ी से फैलने लगती हैं, क्योंकि आक्रांत भूमि में उसके प्राकृतिक परभक्षी नहीं होते हैं।
1920 के आरंभ में ऑस्ट्रेलिया में लाई गई नागफनी ने वहां लाखों हेक्टेयर प्रक्षेत्र में तेजी से फैलकर तबाही मचा दी थी। अंत में नागफनी खाने वाले परभक्षी एक प्रकार के शलभ को उसके प्राकृतिक आवास ऑस्ट्रेलिया में लाए जाने के बाद आक्रामक नागफनी को नियंत्रित किया जा सका। इसके अलावा आप देखिए कि कृषि पीड़कनाशी के नियंत्रण यानी पेस्ट कंट्रोल में अपनाए गए जैव नियंत्रण विधियां परभक्षी की समष्टि नियमन की योग्यता पर आधारित हैं। परभक्षी स्पर्धी शिकार जातियों के बीच स्पर्धा की तीव्रता कम करके किसी समुदाय में जातियों की विविधता या डाइवर्सिटी को बनाए रखने में सहायता करता है। और अगर परभक्षी ज़्यादा ही दक्ष है और अपने शिकार का अतिदोहन करता है तो हो सकता है शिकार विलुप्त हो जाए। इसके बाद खाने के अभाव में परभक्षी भी विलुप्त हो जाता है। तो यही कारण है प्रकृति में जो परभक्षी होता है वो विवेकी है। परभक्षण के प्रभाव को कम करने के लिए शिकारी जातियों ने विभिन्न रक्षा विधियां विकसित की हैं। जैसे कीटों और मेढकों की कुछ जातियां परभक्षियों द्वारा आसानी से पहचान लिए जाने से बचने के लिए गुप्त रूप से रंगीन छद्मावरण में होती हैं। कुछ शिकार जातियां विषैली होती हैं, इसलिए परभक्षी उन्हें नहीं खाते। मोनार्क तितली के शरीर में विशेष रसायन होने के कारण ये अपने परभक्षी यानी पक्षी के लिए बहुत अरुचिकर यानी स्वाद में खराब है। और एक दिलचस्प है कि तितली इस रसायन को अपनी इल्ली यानी कैटरपिलर अवस्था में विषैली खरपतवार खाकर प्राप्त करती है। पौधों के लिए शाकाहारी प्राणी परभक्षी हैं। देखिए, पौधों के लिए जो शाकाहारी प्राणी होते हैं वो परभक्षी हैं। लगभग 25% कीट पादप भक्षी यानी फाइटोफैगस हैं, यानी वे पादप रस और पादपों के अन्य भाग खाते हैं। पादपों के लिए ये समस्या विशेष रूप से गंभीर है क्योंकि वे अपने परभक्षियों से दूर नहीं भाग सकते जैसा कि प्राणी कर सकते हैं। इसलिए पादपों ने शाकाहारियों से बचने के लिए आश्चर्यजनक रूप से आकारकीय और रासायनिक रक्षा विधियां विकसित कर ली हैं। रक्षा के सबसे सामान्य आकारकीय साधन कांटे हैं जो कि एकेशिया और कैक्टस में पाए जाते हैं, जिससे कि परभक्षी इनको न खा पाएँ। बहुत से पादप ऐसे रसायन उत्पन्न और भंडारित करते हैं जो खाए जाने पर शाकाहारियों को बीमार कर देते हैं, पाचन का संदमन करते हैं, उनके जनन को भंग कर देते हैं या मार देते हैं। दोस्तों, छोड़ दिए खेतों या परित्यक्त खेतों में उग रही कैलोट्रोपिस खरपतवार अवश्य देखी होगी। ये पौधा अत्यधिक विषैला हृदय ग्लाइकोसाइड उत्पन्न करता है और इसी कारण हम कभी भी किसी पशु या बकरी को इस पौधों के चरते हुए नहीं देखते हैं। रासायनिक पदार्थों की व्यापक किस्में जिन्हें हम पौधों में व्यापारिक पैमाने पर निष्कर्षित करते हैं, जैसे निकोटीन, कैफीन, क्विनिन, स्ट्रिकनीन, अफीम आदि हैं और वे पादपों द्वारा उत्पन्न होते हैं। वास्तव में ये रसायन चारक यानी ग्रेजर से बचने की रक्षा विधियां हैं।
दूसरा महत्वपूर्ण प्रक्रिया स्पर्धा है। जब डार्विन यानी चार्ल्स डार्विन ने प्रकृति में जीवन संघर्ष और योग्यतम के उत्तरजीविता के बारे में कहा तो वो निश्चयी यानी कायल था कि जैव विकास में अंतर्जातीय स्पर्धा एक शक्तिशाली बल है। आमतौर पर ये माना जाता है कि स्पर्धा या कंपटीशन उस समय शुरू होता है जब निकट रूप से संबंधित जातियाँ उन्हीं साधनों के लिए स्पर्धा करती हैं जो सीमित हैं, लेकिन ये पूरी तरह सत्य नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये असंबद्ध जातियाँ भी एक ही संसाधन के लिए स्पर्धा कर सकती हैं। जैसे दक्षिण अमेरिका की कुछ उथली झीलों में आगंतुक फ्लेमिंगो और वहीं की आवासीय मछलियाँ साझा आहार झील में प्राणी प्लवक के लिए स्पर्धा करती हैं। और दूसरी बात यह है कि स्पर्धा के लिए संसाधनों का सीमित होना आवश्यक है। बाधा स्पर्धा में एक जाति की अशन दक्षता दूसरी जाति की बाधाकारी और संदमनी उपस्थिति के कारण घट सकती है, भले ही संसाधन यानी आहार और स्थान पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हों। इसलिए स्पर्धा को एक ऐसे प्रक्रम के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसमें एक जाति की योग्यता यानी वृद्धि की इंट्रिंसिक दर आर के रूप में मापित दूसरी जाति की उपस्थिति में महत्वपूर्ण रूप से घट जाती है। देखिए, गैलापैगो द्वीप में बकरियाँ लाए जाने के बाद एबिंगडन कुछ एक दशक यानी दस वर्ष में ही विलुप्त हो गए, जिसका स्पष्ट कारण था बकरियों में जो चारण दक्षता होती है बहुत अधिक होती है और प्रकृति में स्पर्धा होने का दूसरा प्रमाण स्पर्धी मोचन है। स्पर्धी रूप से उत्तम जात की उपस्थिति के कारण जिस जाति का वितरण छोटे से भौगोलिक क्षेत्र पर प्रतिबंधित हो गया और स्पर्धी जाति को प्रयोगात्मक रूप से हटा दिए जाने पर उसके वितरण परास नाटकीय ढंग से फैल जाती है। एक विचारक हैं गासे। स्पर्धी अपवर्जन नियम के अंतर्गत ये बताता है कि एक ही तरह के संसाधनों के लिए स्पर्धा करने वाली दो निकटतम से संबंधित जातियाँ अनंत काल तक साथ नहीं रह सकती और स्पर्धी रूप से घटिया जाति अंततः विलुप्त कर दी जाएगी और ऐसा तब होगा जब संसाधन सीमाकारी होंगे, अन्यथा नहीं। दोस्तों, अत्यधिक वर्तमान अध्ययन स्पर्धा के ऐसे घोर सामान्यीकरण की पुष्टि नहीं करते। वे प्रकृति में अंतराजातीय स्पर्धा होने को नकारते तो नहीं, पर वे इस ओर ध्यान दिलाते हैं कि स्पर्धा सामना करने वाली जातियाँ ऐसी क्रियाविधि विकसित कर सकती हैं जो बहिष्कार की बजाय सह अस्तित्व को बढ़ावा दें। ऐसी एक क्रियाविधि संसाधन विभाजन है। अगर दो जातियाँ एक ही संसाधन के लिए स्पर्धा करती हैं तो वे अशन यानी आहार के लिए भिन्न भिन्न समय अथवा भिन्न चारण प्रतिरूप चुनकर स्पर्धा से बच सकती हैं। दोस्तों, एक जीव वैज्ञानिक है मैक आर्थर। इन्होंने दिखाया कि एक ही पेड़ पर रह रही फुदकी यानी बार्बलर की पाँच निकटतः संबंधित जातियाँ स्पर्धा से बचने में सफल रहीं और पेड़ की शाखाओं और वितान पर कीट शिकार के लिए तलाशने की अपनी चारण गतिविधियों में व्यवहारिक भिन्नताओं के कारण ये साथ साथ रह सकी।
तीसरा महत्वपूर्ण प्रक्रम जो है वो परजीविता है। तो परजीविता यानी दूसरे जीव पर आश्रित होना, ये मानते हुए कि जीवन के परजीवी प्रणाली में रहने और खाने की मुफ्त व्यवस्था है, तो आश्चर्य की बात नहीं कि परजीविता पादपों से लेकर उच्च कोटि कशेरुकियों तक इतने अधिक वर्गीय समूहों में विकसित हुआ है। अनेक परजीवी परपोषी विशिष्ट के रूप में विकसित हुए। वे परपोषी की केवल एक ही जाति पर परजीवी जीवन बिताते हैं और इस प्रकार परपोषी और परजीवी दो सह विकसित होते हैं, यानी एक ही परपोषी जाति के साथ सफल होने के लिए अगर परपोषी परजीवी को अस्वीकार करने या प्रतिरोध करने के विशेष साधन विकसित करता है तो परजीवी उन साधनों को निष्प्रभावी और व्यर्थ करने के लिए साधन विकसित करने होंगे। दोस्तों, अपनी जीवन शैली के अनुरूप परजीवी ने विशेष अनुकूलन विकसित किए, जैसे कि अनावश्यक संबंधी अंगों का अभाव, परपोषी से चिपकने के लिए आसंजी अंगों या चूसकों की उपस्थिति, पाचन तंत्र का लोप और उच्च जनन क्षमता, ये जो है अनावश्यक संबंधी अंगों का अभाव है। परजीवियों का जो जीवन चक्र लाइफ साइकिल होता है वो जटिल होता है, जिसमें एक या दो मध्यस्थ पोषक अथवा रोगवाहक होते हैं जो इसके प्राथमिक परपोषी के परजीवीकरण को सुगम बनाते हैं। मानव यकृत पराभ यानी लीवर फ्लूक पराभ कृमि परजीवी ट्रिमिटोड पैरासाइट अपने जीवन चक्र को पूरा करने के लिए दो मध्यस्थ पोषकों जैसे घोंघा और मछली पर निर्भर करता है। मलेरिया परजीवी को दूसरे परपोषियों पर फैलने के लिए रोगवाहक यानी मच्छर की आवश्यकता पड़ती है। अधिकांश परजीवी परपोषी को हानि पहुंचाते हैं। परपोषी की उत्तरजीविता, वृद्धि और जनन को कम कर सकते हैं, उसके समष्टि घनत्व को घटा सकते हैं। वे परपोषी को कमजोर बनाकर उसे परभक्षण के लिए अधिक असुरक्षित बना देते हैं। दोस्तों, आप जान लीजिए जो परपोषी जीव होता है उसके बाह्य पृष्ठ पर असन यानी आहार पूर्ति करने वाले परजीवी बाह्य परजीवी कहलाते हैं। इसके प्रसिद्ध उदाहरण मानव पर जूं के समूह और कुत्तों पर चिचिड़िया यानी टिक्स होते हैं। इसके अलावा अनेक समुद्री मछली बाह्य परजीवी अरित्रपादों यानी कापीपोड्स द्वारा ग्रस्त हैं। कसकुटा, जिसको अमरबेल कहते हैं, ये एक परजीवी पौधा है। ये सामान्यतः बाढ़ पादपों पर वृद्धि करता है। विकास प्रक्रिया के दौरान इसका पर्ण हरित और पत्तियां समाप्त हो जाती हैं। ये जिस पोषी पादप पर रहता है उसी से अपना पोषण लेता है। अंतः परजीवी भी होते हैं बाह्य परजीवी के अलावा। तो अंतः परजीवी एंडोपैरासाइट वे हैं जो परपोषी के शरीर में विभिन्न स्थलों जैसे यकृत, वृक्क, फुफ्फुस, लाल रुधिर कोशिका आदि पर रहते हैं। उनके आकार की और शारीरिक लक्षण अत्यधिक सरलीकृत होते हैं, जबकि उनके जनन शक्ति को बल देते हैं।
पक्षियों में अंड परजीविता यानी ब्रूड पैरासिटिज्म परजीविता का लुभावना उदाहरण है, जिसमें परजीवी पक्षी अपने अंडे परपोषी के घोंसले में देता है और परपोषी को उन अंडे को सेने यानी इंक्यूबेट देता है। विकास प्रक्रिया के दौरान परजीवी पक्षी के अंडे साइज और रंग में परपोषी के अंडों के सदृश विकसित हो गए, ताकि परपोषी पक्षी द्वारा विजातीय अंडों को पहचान लिए जाने और घोंसले से उन्हें निकाल दिए जाने की संभावना कम हो जाए। अब आइए जो है एक महत्वपूर्ण जो जीव अंतर संबंध सहभोजिता है इसके बारे में जानते हैं। सहभोजिता से दोनों को लाभ होता है, यानी एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एक जाति को लाभ होता है, दूसरी को न लाभ होता है न हानि होता है। कैसे? तो आम की शाखा पर एपीफाइट या अधिपायप के रूप में उगने वाला आर्किड और व्हेल की पीठ को आवास बनाने वाला बार्नेकल को फायदा होता है, जबकि आम के पेड़ और व्हेल को उनसे कोई लाभ नहीं होता है। पक्षी बगुला और चरने वाले पशु निकट साहचर्य में रहते हैं। जहाँ पर आप जान लीजिए पशु चरते हैं उनके पास बगुले भोजन प्राप्ति के लिए रहते हैं। जब पशु चरते हैं तो वनस्पतियों को हिलाते हैं, उनमें से कीट बाहर निकलते हैं। बगुले उन कीटों को खाते हैं, अन्यथा वानस्पतिक कीटों को ढूंढना और पकड़ना बगुले के लिए कठिन होता। सहभोजिता का दूसरा उदाहरण समुद्री एनीमोन यानी शी एनीमोन और दंशन स्पर्शक यानी स्टिंगिंग टेंटेकल होते हैं, जिससे उनके बीच रहने वाली क्लाउन मछली का है। और मछली को परभक्षियों से सुरक्षा मिलती है जो दंशक स्पर्शों से दूर रहते हैं। क्लाउन मछली से एनीमोन के कोई लाभ मिलता हो ऐसा नहीं लगता। तो ये इस तरह से सहजीविता की प्रक्रिया है, सहभोजिता। अब सहोपकारिता के बारे में जानते हैं। इस पारस्परिक क्रिया से परस्पर क्रिया करने वाली दोनों जातियों को लाभ होता है। कवक और प्रकाश संश्लेषी शैवाल या साइनोबैक्टीरिया के बीच घनिष्ठ सहोपकारी या म्यूचुअलिस्टिक संबंध का उदाहरण लाइकेन में देखा जा सकता है। इस प्रकार कवक और उच्च कोटि पादपों की जड़ों के बीच कवक मूल यानी माइकोराइजी साहचर्य है। कवक मृदा से अत्यावश्यक पोषक तत्वों के अवशोषण में पादपों की सहायता करते हैं, जबकि बदले में पादप कवकों को ऊर्जा उत्पादी कार्बोहाइड्रेट देते हैं। सहोपकारिता के सबसे शानदार और विकास की दृष्टि से लुभावने उदाहरण पादप प्राणी संबंध में पाए जाते हैं। पादपों को अपने पुष्प परागित करने के लिए बीजों के प्रकीर्णन के लिए प्राणियों की सहायता चाहिए होती है। यहाँ पर अंजीर और बर्र के बीच पारस्परिक क्रिया दिखाते हुए बर्र द्वारा परागित अंजीर पुष्प और अंजीर के फल में बर्र द्वारा दिए गए अंडे दर्शाए गए हैं। दोस्तों, आर्किड पुष्प प्रतिरूपों की आश्चर्यचकित करने वाली विविधता दर्शाते हैं, जिनमें अनेक सही परागणकारी कीट जैसे भ्रमर और गुंज मक्षिकाओं को आकर्षित करने के लिए विकसित हुए हैं, ताकि इसके द्वारा निश्चित रूप से परागण हो सके।
सभी आर्किड ये व्यवहार पेश नहीं करते हैं। आफ्रिस नामक भूमध्य सागरी मेडिटेरेनियन आर्किड मच्छिका के एक जाति परागण कराने के लिए लैंगिक कपट या सेक्सुअल डिसीट का सहारा लेता है। इस पुष्प की एक पंखुड़ी साइज, रंग और चिन्हों में मादा मच्छिका से मिलती जुलती है। नर मच्छिका इसे मादा समझकर इसकी ओर आकर्षित होती है। पुष्प के साथ कूट या छद्म मैथुन सियोडोकपुलेट करती है और इससे परागण प्रक्रिया होती है। दोस्तों, इस प्रक्रिया के दौरान इस पर पुष्प से पराग झड़कर उस पर गिरते हैं। जब वही मच्छिका दूसरे पुष्प से कूट या छद्म मैथुन करती है तो यहाँ शरीर पर लगे पराग डालती है और इस प्रकार पुष्प को परागित करती है। मगर विकास के दौरान किसी भी कारण से मादा मच्छिका का रंग प्रतिरूप जरा भी बदल जाता है तो परागण की सफलता कम रहेगी। इसलिए आर्किड पुष्प अपनी पंखुड़ी को मादा मच्छिका के सदृश बनाए रखते हैं और ये प्रकृति का बहुत बड़ा आश्चर्य है। <clears throat> अब आइए इस जो अध्याय है इसका सारांश देख लेते हैं। तो पारिस्थितिकी या इकोलॉजी जीवों की अपने पर्यावरण के भौतिक रसायन कारकों और जैविक घटकों के संबंधों का अध्ययन है। ये जीव विज्ञान की शाखा है और जीव वैज्ञानिक संगठन के चार स्तरों से संबंधित है: जीव, समष्टि, समुदाय और जीवोम या बायोम। ताप, प्रकाश, जल और मृदा पर्यावरण के सबसे महत्वपूर्ण भौतिक कारक हैं, याद रखिएगा। इनके प्रति जीव विभिन्न प्रकार से अनुकूलित हैं। जीवों द्वारा आंतरिक पर्यावरण या होमियोस्टेसिस को स्थिर रखने से इष्टतम कार्य का निष्पादन हो सकता है, लेकिन परिवर्तनशील बाह्य पर्यावरण के संबंध में केवल कुछ ही जीव नियामक या होमियोस्टेसिस के लिए सक्षम हैं। जीव अपने आंतरिक पर्यावरण का आंशिक रूप से नियमन कर लेते हैं अथवा केवल उनके अनुरूप कर लेते हैं। कुछ अन्य जातियों ने स्थान प्रवासन अथवा समय यानी ग्रीष्म निष्क्रियता, शीत निष्क्रियता और उपरति एस्टिवेशन, हाइबरनेशन और डायपाज में प्रतिकूल परिस्थितियों से बचने के लिए अपना अनुकूलतम विकसित कर लिया है। प्राकृतिक वरण के द्वारा विकासीय परिवर्तन समष्टि स्तर पर होता है, इसलिए समष्टि पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी का महत्वपूर्ण क्षेत्र है। समष्टि किसी दी गई जाति के व्यष्टियों का समूह है जो एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में समान संसाधनों के लिए स्पर्धा करते हैं या उन संसाधनों में जन्म और मृत्यु दरें, लिंग अनुपात और आयु वितरण आदि अधिक गुण होते हैं जो व्यष्टियों में नहीं होते। समष्टि यानी समूह में नर और मादाओं के भिन्न आयु वर्ग का अनुपात प्राय आयु पिरामिड के रूप में भौगोलिकतः दर्शाया जाता है। इसका आकार ये बताता है कि क्या समष्टि स्थिर है, बढ़ रही है या घट रही है। समष्टि पर किसी भी कारक का पारिस्थितिक प्रभाव आमतौर पर उसकी साइज में प्रतिबिंबित होता है, जिसे जाति के अनुसार विभिन्न तरीकों, संख्या, जीवभार, आवरण प्रतिशत आदि से व्यक्त किया जा सकता है। समष्टियां जन्म और आप्रवासन से बढ़ती हैं और मृत्यु और उत्प्रवासन से घटती हैं, यानी जन्म और किसी निश्चित क्षेत्र में जब जीवों का प्रवेश होता है तो उससे समष्टियाँ बढ़ती हैं। मृत्यु और उस क्षेत्र से निष्कासन से उनकी संख्या घटती है। जब संसाधन असीमित होते हैं तो वृद्धि प्रायः चरघातांकी होती है, लेकिन जब संसाधन उत्तरोत्तर सीमाकारी होते हैं या घटते हैं तो वृद्धि प्रतिरूप लॉजिस्टिक यानी संभार तंत्री हो जाती है। दोनों मामलों में वृद्धि अंततः पर्यावरण की पोषण क्षमता से सीमित होती है। प्राकृतिक वृद्धि की इंट्रीजिनिक दर आर किसी समष्टि का वृद्धि करने की जन्मजात शक्ति की माप होती है। प्रकृति में भिन्न जातियों की समष्टियाँ आवास में पृथक नहीं रहती, बल्कि कई तरह से पारस्परिक क्रिया करती हैं। दो जातियों के बीच पारस्परिक इन क्रियाओं को परिणाम के आधार पर स्पर्धा यानी दोनों जातियों को हानि होती है। परभक्षण और परजीविता, जिसमें एक जाति को लाभ होता है जबकि दूसरी को हानि होता है। सहभोजिता में एक को लाभ पहुंचता है, दूसरी को न तो लाभ होता है न हानि होता है। और अंतरजाति परजीविता, जिसमें एक को हानि होती है और दूसरा अप्रभावित रहता है। सहोपकारिता, जिसमें दोनों जातियों को लाभ होता है। दोस्तों, परभक्षण एक बहुत महत्वपूर्ण प्रक्रम है जिसके द्वारा पोषी ऊर्जा अंतरण संपन्न होता है। कुछ परभक्षी अपनी शिकार समष्टियों को नियंत्रित करने में सहायक होते हैं। पादपों ने शाकाहार के विरुद्ध आकार की और रासायनिक विविध रक्षा विधियां विकसित की हैं। स्पर्धा में ऐसा समझा जाता है कि उत्तम स्पर्धी घटिया स्पर्धी को विलुप्त कर देता है और इसको स्पर्धी बहिष्कार सिद्धांत कहते हैं। लेकिन अनेक निकट संबंधित जातियों ने विभिन्न क्रियाविधियां विकसित की हैं जो उनके सह अस्तित्व को सुगम बनाती है। कुछ प्रकृति में सहोपकारिता के कुछ सबसे आकर्षक मामले पादप परागणकारी पारस्परिक क्रिया में देखे जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो पर्यावरण के एनसीईआरटी सार, जिसमें कक्षा छः से लेकर बारहवीं तक के एनसीईआरटी पुस्तकों के सारांश और संक्षेप दिया गया है। इसके पर्यावरण के अंतर्गत हमने जीव और पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन कवर किया है। ये आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के पर्यावरण विज्ञान और पर्यावरण पारिस्थितिकी खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इनको तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।